नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें और आप वीडियो अपने मित्रों के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज के इस वीडियो में आप, आपको बताने वाला हूँ पेपर कोड है क्यू एच डी, जिनका भी paper code Q H D है उनके लिए आज मैं बताने वाला हूँ। इसमें मैं आपको ये भी बताऊँगा कि जैसा कि आपको पता है कि टाइम टेबल के अकॉर्डिंग पेपर की टाइम ड्यूरेशन तीन घंटा है, मार्क्स सत्तर है, मार्क्स में कोई तब्दीली नहीं है। और क्यू एच डी पेपर को आपको कैसे सॉल्व करना है, किस प्रकार से आपको उत्तर लिखने हैं ताकि आपको पूरे में से पूरे मार्क्स मिले, इस पेपर को क्वालिफाई करना बहुत ज़रूरी है। यदि आप इस पेपर को क्वालिफाई नहीं करते हैं तो आप जो है अनुत्तीर्ण माने जाते हैं। तो चलिए बिना देर करते हुए मैं आपको सीधा दिल चलता हूँ इस पेपर पर, और इस साथ साथ मैं आपको उत्तर भी बताने वाला हूँ किस तरीके से आपको उत्तर लिखना है। मैं आपको लिखित में उत्तर भी बताऊँगा कि आपको उत्तर इस प्रकार से लिखना है ताकि आपको जो है किसी प्रकार की परेशानी ना हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि पेपर कोड क्यू एच डी, जैसा कि भाग अ में आपको क्या करना है, अधिकतम तीस अंकों में प्रश्न लिखने, कितने लिखने हैं, इसके लिए आप देख सकते हो कि सात प्रश्न आएँगे टोटल, सातों के सातों करने हैं, यानी कि सभी प्रश्न के उत्तर देने अनिवार्य है। और प्रत्येक प्रश्न जो है दो नंबर का होगा, इस अकॉर्डिंग चौदह मार्क्स अ सेक्शन के। अब पहला पक्ष, प्रश्न है कि खड़ी बोली से आप क्या समझते हैं। खड़ी बोली एक लैंग्वेज है जो कि आपको बतानी है कि बोली जो है ये आप इसे क्या समझते हो, आपको ये बताना है। तो इसका उत्तर आपको किस तरीके से लिखना है, इसका उत्तर जो आपको ये लिखना है कि खड़ी बोली जो है ये एक हिंदी का ही रूप है और जिसमें जो है संस्कृत के शब्दों की बहुलता के कारण, बहुलता करके वर्तमान हिंदी भाषा की सृष्टि की हुई है। तो इसी तरह उसमें फारसी शब्द, अरबी के शब्दों की अधिकता करके वर्तमान उर्दू भाषा की सृष्टि की गई है। तो इस प्रकार से आपको लिखना है कि खड़ी बोली क्या होती है। फिर आ जाइए दूसरे प्रश्न पर। दूसरा प्रश्न है कि Fort William College, Fort William College जो कि कहाँ पर है, साथ साथ में आपको ये भी याद रखना है कि कलकत्ता में स्थित है। और इसकी, इसका जो संस्थापक कौन है, इसकी स्थापना मैं आपको बता देता हूँ अठारह सौ ईस्वी में हुई थी। किसके द्वारा की गई थी, वो थे तत्कालीन भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड वेलेजली के द्वारा। क्या नाम था उनका, लॉर्ड वेलेजली, उनके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। फिर है चंद्रकांता और चंद्रकांता संतति उपन्यास के रचनाकार कौन है। ये दोनों उपन्यास है, आपको याद रखना है। नाम क्या है, चंद्रकांता, चंद्रकांता संतति, इसके रचनाकार कौन है, ऑथर कौन है, आपको बताना है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसके जो ऑथर है वो है लेखक देवकी नंदन खत्री। कौन है, लेखक देवकी नंदन खत्री। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है चौथा प्रश्न, इसमें आपको क्या करना है? इसमें आपको करना है तत्सम शब्दों का तद्भव का रूप लिखना है आपको। जैसे तत्सम का अर्थ होता है, ये संस्कृत शब्द होते हैं मूल रूप से, और तद्भव जो होते हैं ये हिंदी रूपांतरण होते हैं इनके। तो इनको आपको जो है तद्भव यानी कि हिंदी में आपको कन्वर्ट करना है। अंधकार का हिंदी क्या होगा यानी कि तद्भव क्या होगा वो आपको बताना है। मयूर का क्या होगा वो आपको बताना है। आपके लिए मैंने आपके लिए यहाँ पर उत्तर भी लिखे हैं कि अंधकार का होता है अंधेरा और मयूर का होता है मोर। इसी प्रकार से आपको अपनी पुस्तक में दे रखे कम से कम बीस जो है आपको ये पढ़ने हैं, तत्सम तद्भव। फिर आ जाइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गंगा के दो पर्यायवाची। अब मैं आपको बता देता हूँ कि पर्यायवाची आपको कौन-कौन से पढ़ने हैं। इसके लिए मैंने आ, मैं आपके लिए जो है Model Paper लेके आने वाला हूँ और उसमें से आपको देखना है कि जो जो Model Paper में आएगा उसी में से ही प्रश्न आएंगे, लगभग लगभग सारे प्रश्न, क्योंकि पिछली बार भी यही हुआ था, हमारे द्वारा बताए गए Model Paper से ही आए थे। तो इस बार ये Model Paper डालने वाले, उसका लिंक मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप उसको ज़रूर देखें और अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर करें, ताकि जो ये पढ़ने के बाद आपको किताब भी खोलने की ज़रूरत नहीं रहेगी। तो चलिए, गंगा के दो पर्यायवाची क्या है, यहाँ पर मैंने आपके लिए गंगा के तीन चार लिख रखे हैं, जो भी आपको याद हो याद कर लेना। भागीरथी है, सुरसरिता है, विष्णुपदी है, फिर है शरणुपगा या देवनदी, ये इसके पर्यायवाची हैं। फिर नेक्स्ट प्रश्न है कि अनु उपसर्ग से कोई दो शब्द बनाने हैं। उपसर्ग है ये अनु और उसके साथ में आपको सब जोड़कर दो शब्द बनाने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो अनुकूल, अनुरूप। इसी प्रकार से आपको उप, अप, अ, इन सबसे भी आपको शब्द बनाने आने चाहिए, तो उसके लिए भी मैं आपको बताने वाला हूँ। फिर है नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित शब्द अशुद्ध शब्दों को शुद्ध शब्द करके लिखना है। यहाँ पर जो है किसी भी प्रकार की मात्रा वगैरह में गलती दे रखी होती है, जिसको आपको सही करके सही शब्द लिखना है। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि दृष्टि जो शब्द है वो इस तरीके से लिखा जाता है, सही इस तरीके से लिखा जाता है। और अनुग्रहित में ये नीचे इस तरीके से री आता है, फिर ही और उसके पश्चात तो आता है। तो इस प्रकार से आपको लिखना है। फिर आ जाइए खंड ब पर। खंड ब में आपको किस तरीके से करना है, उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि इस बार जो है पेपर में खंड ब आपको करना है, अनिवार्य है। और खंड ब में लघु उत्तरीय प्रश्न है, जिसकी उत्तर सीमा जो है 200 शब्द यानी कि दो पेज आपको भरने होंगे, लेकिन जैसा प्रश्न है, प्रश्न की रिक्वायरमेंट हो उस अकॉर्डिंग आपको उत्तर लिखना है।
प्रत्येक प्रश्न का अंक निर्धारित है, सात अंक। इनमें से आपको चार प्रश्न करने हैं। खंड ब के जितने भी प्रश्न दे रखे होंगे उसमें से आपको चार करना है। फिर भी आपको पेपर में एक बार ये निर्देश जरूर पढ़ने हैं, जैसे ही आप किसी, जैसे अ खंड पढ़ते हो, ब खंड, स खंड, चार प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न चार सात नंबर का, इस अकॉर्डिंग अट्ठाईस नंबर का ये खंड हो जाएगा। तो इसमें जो है आते ही दूसरा प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखना है आपको। इंग्लिश में होता है वन वर्ड, तो वही वन वर्ड आपको यहाँ पर लिखना है। तो जिसकी चाह हो सिर से लेकर पैरों तक, जिसे आदमकद कहते हैं, जिसकी चाह हो उसे इच्छित इच्छुक भी कहते हैं, इच्छित भी कहते हैं। आदमकद होता है सिर से लेकर पैरों तक। जयपुर में बहुत सारे आदमकद चित्र बनाए थे ईश्वर सिंह के समय। फिर है जिसे ईश्वर और धर्म में विश्वास हो उसे हम क्या कहते हैं, आस्तिक कहते हैं। इसके उत्तर भी मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, स्लाइड पे लेके जाऊँगा। सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ ताकि किस तरीके से आपको उत्तर लिखने हैं। फिर है जो उपमा से रही तो अनुपम, बिना तिथि आकार जो थी ना, बिना तिथि बताकर आने वाला जो होता है उसे कहते हैं अतिथि। फिर है सागर में लगने वाली आग क्या होती है, उसे कहते हैं बड़वानल। जो आकार से रही तो उसे कहते हैं निराकार, जिसका आकार ही नहीं हो उसे निराकार। और अब आप देख सकते हो इन सारे उत्तर। पहले का होगा इच्छित, फिर है आदमकद, आस्तिक, अनुपम, अतिथि, बड़वानल और निराकार। इसी तरीके से मैं आपको बता देता हूँ कि नेक्स्ट प्रश्न जो है, यानी कि आपको एक शब्द पढ़ना है और उसके पश्चात क्या पढ़ना है वो भी बता दूँ। मुहावरे जो आपकी पुस्तक में दे रखे हैं वो आप कम से कम बीस पढ़ें और उसमें से ही आएंगे। पहला मुहावरा है आस्तीन का सांप होना, इसका आपको अर्थ लिखना है। तो क्या होता है, विश्वासघाती होना। क्या होता है, विश्वास, विश्वासघाती, विश्वासघाती होना, ठीक है। फिर उसके पश्चात है कलई खुलना। कलई खुलना का अर्थ सामान्यतः भेद, भेद खुल जाना होता है या किसी बात का पता चल जाना होता है। ये मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ, आप इसको देखकर जरूर ढूंढेंगे और कमेंट सेक्शन में आपको इसका उत्तर लिखना है। अब ये इसलिए ताकि आप पुस्तक खोल के कम से कम बीस मुहावरों के अर्थ जरूर पढ़ें, ताकि वो आपके परीक्षा में सीधे एज इट इज़ वहीं से वहीं से ही आएंगे। फिर है परत सर परहित सरस धर्म नहीं भाई, ये एक पंक्ति है, इसको आपको पल्लवन लिखना है। पल्लवन बहुत से स्टूडेंटों को पता नहीं होता कि पल्लवन क्या होता है। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि पल्लवन उसे कहते हैं किसी भी पंक्ति को उसके बारे में सारगर्भित व्याख्या करनी, यानी इसके बारे में आप क्या जानते हो, परहित सरस धर्म नहीं भाई, इस पंक्ति से आपको क्या जो इसका आशय क्या है वो आपको समझाना है पूरा विस्तार के साथ एक पेज में। फिर है पत्रों के प्रकार। पत्र किस प्रकार के होते हैं, एक होते हैं औपचारिक पत्र, एक होते हैं अनौपचारिक पत्र। औपचारिक पत्र में कौन कौन से होते हैं पहले मैं आपको बता देता हूँ। औपचारिक किस तरीके से आपको उत्तर लिखना है वो। पहला डालना है औपचारिक, दूसरा डालना है अनौपचारिक अनौपचारिक। फिर आपको बताना है कि औपचारिक में वापस आपको एक नंबर डालना है और लिखना है कि औपचारिक प्रार्थना पत्र में कौन कौन से आते हैं। औपचारिक में आते हैं सरकारी प्रार्थना पत्र, फिर आगे ओ आप देख लो, फिर आगे है अनुस्मारक, संविदा, ये सारे इसी में आते हैं। फिर अनौपचारिक में आ जाइए। अनौपचारिक में होता है भाई को, मित्र को, मित्र को लेटर, भाई को, पिता को, इस तरीके से जो है परिवार संबंधी को लिखने के लिए काम आते हैं। फिर आ जाइए आप, आपको चार करने हैं। चार में जो मैं बता रहा हूँ वही आपको करने हैं ताकि आपको बेनिफिट रहे और आपको जो है ज़्यादा कहीं पर ढूँढने की ज़रूरत ना पड़े। एक तो आपको मुहावरे, एक वन वर्ड जिसे हम कहते हैं वाक्यांश के लिए एक शब्द, और जो है पत्र आपको ज़रूर पढ़ने की पत्रों के प्रकार और कौन-कौन से प्रकार है वो। फिर है छठा प्रश्न, इसकी आपको सप्रसंग व्याख्या करनी है। जिसने पढ़ी होगी उसी को ही आएगी, जिसने नहीं पढ़ी है वो नहीं कर पाएगा। इसका मतलब आपको ये नहीं करना है। जिसको आता है उसको करना है, लेकिन जिसको नहीं आता, कुछ भी नहीं आता, वो इसे ना छेड़े। फिर है तुलसीदास जी की भक्ति भावना का वर्णन करना, ये आप आसानी से कर सकते हो। तुलसीदास जी, सूरदास जी और कबीर, इन तीनों के बारे में आपको भक्ति का वर्णन आपको आना चाहिए। फिर है पद्यांश का सप्रसंग व्याख्या। अब सप्रसंग व्याख्या क्या होती है मैं आपको बता देता हूँ, जिसको आता है, जो करना चाहे। सप्रसंग का होती है कि आपको ये बताना होगा कि ये जो है कहाँ से लिया गया है सप्रसंग। तो आपको इसमें लिखना होगा सप्रसंग में पहला आपको पॉइंट डालना है सप्रसंग, जिसमें आपको लिखना होगा कि ये पंक्तियाँ जो है उस अध्याय के, उस अध्याय से ली गई और वो अध्याय जो है किसकी रचना है वो भी आपको लिखना है, ठीक है। फिर आता है दूसरा पॉइंट, इसी में डालना है आपको व्याख्या। व्याख्या के अंतर्गत आपको ये जो पंक्तियाँ हैं उसका व्याख्या करनी होगी। फिर है आकाशदीप। हिंदी में आपके जो क्यू एच डी पेपर है वहाँ पर तीन या चार अध्याय हैं, जिसकी जो है प्रत्येक कहानी है उसकी कथा वस्तु आपको होनी चाहिए। वो आपको कैसे पता चलेगी, उसके लिए आपको सारांश पढ़ना है। फिर आ जाइए स पार्ट में। स पार्ट में आपको दो प्रश्न करने हैं, दो प्रश्न, प्रत्येक प्रश्न चौबीस का और अट्ठाईस अंक। तो इस तरीके से आपको करना और इसकी शब्द सीमा है पाँच सौ। अब पाँच सौ शब्द यानी कि पाँच पत्ते, उसको आपको कैसे मैनेज करना है, तो आप लिख के आएंगे साढ़े तीन पेज। साढ़े तीन पेज में आप यदि उत्तर लिख के आते हो आपको लगभग लगभग पूरे मार्क्स मिलने की संभावना तो नहीं रहती है, क्योंकि निबंधात्मक में प्रश्न के जो है मार्क्स इस तरीके से दिए जाते हैं कि स्टूडेंट जो लिख के आता है उसके अकॉर्डिंग दिया जाता है। तो इसके लिए आप इसमें से पहला प्रश्न तो आप यही करेंगे, निबंध लिखना है। निबंध यदि किसी को नहीं लिखना आता है तो ये बहुत ही मतलब चिंता का विषय है। निबंध लिखना सबको आता है, ट्वेल्थ तक में हम लिखते आए। कोई भी एक विषय पर निबंध लिखना है, उसमें आपको कैसे लिखना है, पैरा बना बना कर। पैरा कैसे, एक पेज में एक पैराग्राफ लिख दिया, फिर उसके पश्चात दूसरा पैराग्राफ लिख दिया, फिर तीसरे पेज में और पैराग्राफ लिख दिया। इस तरीके से पैराग्राफ के हिसाब से लिखना है ताकि आपको अच्छे मार्क्स मिले। तो इस तरीके से आपको पेपर सॉल्व करना है। और Model paper हम डालने वाले वो ज़रूर देखें, अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर करें। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।